तो आज हम बनाते हैं bhapa doi, जो कि है पॉपुलर डिश, बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, सभी को बहुत पसंद आता है। पर आज हम फ्लेवरफुल बनाने वाले हैं इसे। मैंगो सीजन चल रहा है, क्यों ना mango bhapa doi बनाया जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। बिल्कुल माउथ मेल्टिंग है, मुंह में जाते ही घुल जाता है। आप इसका टेक्सचर देख सकते हो कितना सॉफ्ट और कितना डिलीशियस बना है। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। इसे बनाना बहुत आसान है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई करना। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। इसे बनाने के लिए मैं यहाँ पर ले रही हूँ 500 ग्राम के करीब दही, और ये घर के बनाए हुए दही है। आप चाहे तो मार्केट से भी लाकर ख़रीद कर बना सकते हो। दही ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए, ये दही बिल्कुल भी ज़्यादा खट्टा नहीं था। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, इस तरीके से कपड़े में इसे लग रख कर इसे हम आधा घंटे के लिए इस तरीके से फोल्ड करके रख लेते हैं, जैसे कि इसका सारा पानी अच्छे से ड्रेन आउट हो जाए। अगर आप जल्दी जल्दी में बनाना चाहते हो ना, जल्दी जल्दी इसका पानी ड्रेन करना चाहते हो ना, तो आप इस तरीके से इसे स्क्वीज कर लेना। पाँच मिनट के बाद इसका सारा पानी अच्छे से ड्रेन आउट हो जाएगा। अब हम चलते हैं पंद्रह से बीस मिनट के बाद आप देख सकते हो दही का सारा पानी ऑलमोस्ट ड्रेन आउट हो चुका है। दही हमारा बहुत अच्छे से गाढ़ा गाढ़ा बन चुका है। तो अब चलते हैं, इसे हम अच्छे से विस्क करते हैं, जैसे कि इसका टेक्सचर क्रीमी टेक्सचर ना हो जाए। जब तक इसका टेक्सचर क्रीमी ना हो जाए तब तक हम इसे अच्छे से विस्क करेंगे। आप देख सकते हो इसका टेक्सचर बहुत ही ज़्यादा क्रीमी हो चुका है, पता भी नहीं चल रहा है कि ये दही है, ऐसे लग रहा है कि ये क्रीम है। तो अब हम इसे साइड में रख लेते हैं। मैं यहाँ पर दो मैंगो ले रही हूँ, ज़्यादा मैंगो की ज़रूरत नहीं है, दो मैंगो से ही हो जाएगा। थोड़ा सा हम डेकोरेशन के लिए रख लेंगे और थोड़ा सा हम प्यूरी बनाकर इसमें डालेंगे। मैं यहाँ पर दोनों मैंगो को ही कट कर रही हूँ। मैंगो भी बहुत ही ज़्यादा मीठा था, इस सीजन में बहुत अच्छा मैंगो मिलता है, तो क्यों ना मैंगो का यूज अच्छे से किया जाए। अब हम इसका सारा पल्प अच्छे से निकाल लेते हैं और थोड़ा सा मैंगो हम डेकोरेशन के लिए भी रख लेंगे। यहाँ पर हम इतने मैंगो के ही प्यूरी बनाएंगे और थोड़ा सा मैंगो मैंने रख लिया था डेकोरेशन के लिए। अब हम क्या करेंगे ना, जाएंगे दही की तरफ। दही में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ तीन टेबलस्पून शुगर, ये पाउडर शुगर है, आप चाहे तो वैसे भी डाल सकते हो, पर पाउडर शुगर डालने से बहुत आसान से मेल्ट हो जाता है। अब हम इसमें डालेंगे एक टीस्पून इलायची पाउडर, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। मिठाई में इलायची पाउडर जैसे जान होता है, इसीलिए मैं यहाँ पर इलायची पाउडर डाल रही हूँ। और जो हमने मैंगो का प्यूरी बना कर रखे थे ना, सारे मैंगो प्यूरी को हम इसमें डाल देते हैं, जैसे कि एक एक बाइट में हमें मैंगो का फ्लेवर बहुत अच्छे से आना चाहिए, जैसे कि ऐसा लगे कि हम मैंगो ही खा रहे हो। तो हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं मैंगो और दही को। बहुत अच्छे से मिक्स करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि जितना क्रीमी टेक्सचर होगा ना उतना ही अच्छा बनेगा ये। यहाँ पर हमारा ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। आप चाहे तो इसे ऐसे भी ठंडा ठंडा करके खा सकते हो, पर हम इसे करने वाले हैं स्टीम। आप इसका टेक्सचर देख सकते हो। तो मैं यहाँ पर इस तरीके से एक बर्तन ले रही हूँ, आपके पास जो अवेलेबल हो आप वही लेना। आप चाहे तो केक टिन भी ले सकते हो। और सारे प्यूरी को हम इसमें ट्रांसफ़र कर लेते हैं।
और स्पून की मदद से इसे थोड़ा सा अरेंज कर लेते हैं, जैसे कि अच्छा दिखे। अब हम क्या करेंगे ना, नेक्स्ट प्रोसीजर की तरफ चलते हैं। कढ़ाई में हम लेंगे थोड़ा सा पानी और इसे हम अच्छे से बॉयल होने के लिए छोड़ देते हैं। जब ये अच्छे से बॉयल हो जाए ना, इसके ऊपर एक स्टैंड रख लेंगे। मैं यहाँ पर इसे एल्यूमिनियम फॉइल के साथ कवर कर रही हूँ। ऐसा करने से ये अच्छे से कुक भी होगा और इसमें ज़्यादा पानी भी नहीं डलेगा, क्योंकि जब भी स्टीम होता है ना, जो इसका पानी एक्सेस निकलता है ना, वो उसके अंदर डालकर वो पानी पानी सा हो जाता है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं बनता है। इसीलिए हम इसे इससे ही कवर करके हाफ एन आवर के लिए मीडियम फ्लेम पे ही इसे स्टीम होने के लिए छोड़ देते हैं। हाफ एन आवर के बाद तो चलते हैं, थोड़ा सा चेक कर लेते हैं। बहुत ही ज़्यादा गर्म था। यहाँ पर नाइफ़ पुट करके दिख रही थी और नाइफ़ तो बिल्कुल क्लीन आया था। तो चलते हैं चेक कर लेते हैं ये अच्छा बना है या फिर नहीं। आपको क्या लग रहा है, अच्छा बना है या फिर नहीं? ये अच्छे से कुक हो चुका है। तो चलते हैं इसका थोड़ा सा क्लोज से भी देख लेते हैं। ये हमारा बिल्कुल भी रेडी है दोस्तों, आप देख सकते हो ये अच्छे से साइड भी छोड़ रहा है, यानी कि ये बिल्कुल रेडी हो चुका है। अब हम इसे ठंडे होने के लिए छोड़ देते हैं जब तक ये रूम टेम्परेचर में ना आ जाए। जब ये रूम टेम्परेचर में आएगा ना, उसके बाद हम इसे दो से तीन घंटे के लिए रेफ्रिजरेटर में रख लेंगे। तीन घंटे के बाद इसे हम डिमोल्ड कर लेते हैं। बहुत आराम से डिमोल्ड हो जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, बहुत आराम से डिमोल्ड हो जाता है। अब हम जो मैंने पहले से ही मैंगो का पीसेस बना कर रखे थे ना, उसी पीसेस को हम इस तरीके से अरेंज कर लेते हैं और ऊपर की तरफ थोड़ा सा ही स्लाइस में कट किया हुआ ड्राई फ्रूट्स भी डाल देंगे। मैं यहाँ पर आलमंड डाल रही हूँ, आप चाहे तो पिस्ताचियो भी डाल सकते हो। अब आपका बहुत ही डिलीशियस mango bhapa doi बिल्कुल रेडी है दोस्तों। बहुत ही सॉफ्ट और टेस्टी बना था, ज़रूर ट्राई करना और मुझे बताना कैसा लगा।